पाकिस्तान में 8 फरवरी को चुनाव है, महज 10 दिन से भी कम का वक्त बचा है और ऐसे में चुनाव से पहले वहां पर कत्लो गारत का सिलसिला मानो थमने का नाम ही नहीं ले रहा है। कहीं मार काट मची है, कहीं कैंडिडेट ही कैंडिडेट पर हमला करवा रहा है, एक दूसरे के खून के प्यासे हो गए हैं, कहीं दंगे भड़क रहे हैं, कहीं बॉम्ब ब्लास्ट कराया जा रहा है, हर तरफ सिर्फ और सिर्फ हिंसा देखने को मिल रही है। ऐसा प्रतीत होता है, ऐसा मालूम होता है कि जो पाकिस्तान है वो अब अगला अफगानिस्तान बन जाएगा। अराजकता का और आतंकवाद का यह आलम वहां पर हो जाएगा। एक तरफ तो जो पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी है वो आतंकवादी हमले होने का या फिर कैंडिडेट्स के एक दूसरे पर हमले करवाने का या कहते हैं कि असैसिनेशन कर, करने का करने की बात करती आई है। वहीं दूसरी तरफ अगर पाकिस्तान प्रशासन की बात करें तो हाथ पर हाथ धरे बैठा है, उसका कहना है कि हम इसमें कुछ कह कर नहीं सकते हैं। ऊपर से नोटिस इस बात का भी जारी कर दिया गया है कि जो संवेदनशील इलाके हैं वहां पर धारा 144 लागू कर दी गई और ऐसे में 21 फरवरी तक बाहर निकलने पर, दरअसल बाहर निकलना इसलिए हम यूं कह रहे हैं क्योंकि किसी भी तरह का जलसा करने पर, किसी तरह की पॉलिटिकल रैली करने पर मनाही है। अब सवाल यह है कि अगर 8 फरवरी को चुनाव है तो 21 फरवरी तक अगर मनाही हो जाएगी तो जो पॉलिटिकल पार्टियां हैं वो आखिर अपना चुनाव प्रचार कैसे करेंगी? इन सवालों के बीच सबसे हमारे साथ ओपी जी मौजूद है। ओपी जी, सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूंगी, पॉलिटिकल वहां पर जो सिनेरियो है उसके पहले कहीं ऐसा तो नहीं है कि पाकिस्तान भी अफगानिस्तान की राह चल पड़ा है, वहां पर भी तालिबानी शासन आने वाला है?
देखिए, बिल्कुल आप काफ़ी हद तक सही कह रही हैं। वो पाकिस्तान भी धीरे धीरे तालिबान की राह पर ही चल पड़ा है और वहाँ पर आप ऐसा मान के चलिए कि जो कत्लो गारत का सिलसिला है फ़िलहाल थमता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। क्योंकि अगर आप इन इलेक्शंस की बात करें तो इन इलेक्शंस में अगर आप देखें तो 12 जनवरी को वहाँ पर कारी महार जो वहाँ के एक इलेक्शन में भाग ले रहे हैं, उम्मीदवार हैं, उनके ऊपर हमला किया गया। और एक खालिद शाह नाम के शख्स हैं जो imran khan की पार्टी के एक बड़े कोषाध्यक्ष के, के तौर पे काम करते थे, उनकी भी अज्ञात हमलावरों ने गोली मारकर हत्या कर दी, उन पर हमला हुआ।
हम्म।
इसके अलावा जो पीएमएलएन के उम्मीदवार हैं उन पर भी हमला हुआ। और सबसे बड़ी बात यह है कि आज जो है कल देर शाम जो है पाकि जो imran khan सरकार के एक प्रांतीय मंत्री थी उन थे उनके भी घर पर हमला हुआ और बम विस्फोट उनके घर के ठीक बाहर किया गया। हालांकि उस समय घर में मौजूद नहीं थे और उस, उनका बेटा लेकिन घर में मौजूद था।
हम्म।
लेकिन पुलिस का कहना है कि चूंकि मंत्री जी, पूर्व मंत्री जी घर पे नहीं थे इसलिए बहुत घबराने वाली बात नहीं। लेकिन सवाल ऐसे में उठता है कि खालिस्तान, जो जैसा आपने कहा कि तालिबान भी तो यही कर रहा था, तालिबान में भी जब वहाँ पर शासन आना था तो इसी तरह की घटनाएं हो रही थी, वही ठीक घटनाएं अब पाकिस्तान में रिपीट हो रही हैं।
हम्म।
जी
हम्म। आपको ओपी जी ये याद है कि पाकिस्तान के इतिहास में जब इलेक्शंस हुए हैं तो कत्लो गारत का ये सिलसिला क्या इतना खूनी, इतना भयावह इससे पहले कभी रहा था या पहली बार ऐसा हुआ जब चुनाव के दौरान ऐसा मंजर देखने को मिलेगा?
देखिए, 2018-19 में जो चुनाव हुए थे उसमें imran khan की जो पार्टी है वो तहरीक इंसाफ, वो इसी बात को लेकर आई थी कि हम जो है आतंकवाद के खिलाफ इलेक्शन लड़ रहे हैं और इस बात इसमें इस बात को लेकर उसने चुनाव लड़ा था और बाकायदा imran khan साहब की पार्टी जो है वो जोरदार तरीके से जीती भी थी और उसने एक बड़ा बहुमत भी हासिल किया था।
हम्म।
हालांकि फिर पाकिस्तानी फौज और वहाँ की खुफिया एजेंसी के कुचक्र के चलते imran khan को पार्टी छोड़नी पड़ी। लेकिन जिस तरह का कत्लो गारत अब देखने को मिल रहा है लगातार, अगर आप देखें तो पिछले सात दिनों में सात हमले हुए हैं।
हम्म।
और ये हमले किस पर हुए हैं? या तो वो कैंडिडेट जो चुनाव लड़ रहे हैं, या जो मैं आपको बताऊं पिछले हफ्ते भी election commission ने एक प्रोग्राम आयोजित कराया था जिसमें election commission के अधिकारी गए थे कि वहाँ पर किस तरह से उन लोगों को पार्टिसिपेट करना है इलेक्शन में बूथ बूथ्स पर, उनके ऊपर हमला कर दिया गया।
हम्म।
तो यानी कि जो आतंकवादी संगठन है उनके निशाने पर नेता भी हैं, अभिनेता भी हैं वहाँ के, और वहाँ का जो इलेक्शन लड़ रहा है वो भी है। आतंकवादी कुछ नहीं माने, और आतंकवादियों ने, जैसा कि आपने बताया कि आतंकवादी हर मामले में आगे धीरे धीरे बढ़ते जा रहे हैं।
आमतौर पर तो देखा जाता था एस्टेब्लिशमेंट ऐसा करती थी, एस्टेब्लिशमेंट का यानी कि वहाँ की सेना का लेना देना होता था, हर चीज़ में दखल होता था, लेकिन जिस तरीके से हर चीज़ पे वहाँ पर अड़ंगा डाला जा रहा है, पैर अड़काया जा रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं है कि ये चुनाव हो ही नहीं पाएंगे? अगर इतने अवरोध आएंगे, इतने मारकाट होगा, हिंसा होगी, तो ऐसे चुनाव कैसे होगा?
देखिए, सबसे महत्वपूर्ण बात आपने ये कही कि क्या पाकिस्तान का इलेक्शन आज की डेट में अधर में है, या आपका सवाल बेसिकली ये है। मैं इसका जवाब देता हूं, हाँ, पाकिस्तान में संभवतः चुनाव टाले जा सकते हैं, क्योंकि जिस तरह के हालात चल रहे हैं। आप देखिए, एक तरफ आतंकवादी संगठन इस्लामिक स्टेट पाकिस्तान कह रहा है स्पष्ट तौर पर पोस्टर लगाकर कि भाई साहब अगर आप घर से बाहर निकले, जैसा आपने पहले बताया था कि अगर आप घर से बाहर निकले किसी चुनावी रैली में भाग लेने के लिए तो हम आपको बिल्कुल सपोर्ट नहीं करते, अगर आप भाग लेने जाएंगे तो उसके लिए आप जिम्मेदार होंगे, आप कहाँ मार दिए जाएं, कहाँ आपके ऊपर हमला हो जाए। सबसे महत्वपूर्ण बात जो आपके सवाल का जवाब है कि वहाँ का जो प्रशासन है वो उसने एक तरह से हाथ जोड़ दिए, सरेंडर कर दिया है उनके सामने, और उसने बाकायदा, जैसा आपने बताया, उसने एक आदेश जारी कर दिया। तमाम डिप्टी कमिश्नर्स ने जो खैबर पख्तूनख्वा और उससे जुड़े हुए जो इला, इलाके हैं उन्होंने आदेश जारी कर दिया। और उस आदेश में उन्होंने कहा कि साहब इक्कीस फरवरी तक लोग जो है चुनावी रैलियों में, जलसों में बिना परमिशन के भाग न लें, और परमिशन चूंकि आप देंगे नहीं, चूंकि साथ में उन्होंने ये भी कहा है कि पाकिस्तानी इंटेलिजेंस की रिपोर्ट के मुताबिक जो वहाँ के उम्मीदवार हैं, जो वहाँ की चुनावी सभाएं हैं, उस पर आत्मघाती हमले हो सकते हैं चुनावी उम्मीदवारों पर, सभा पर। तो सबसे बड़ी बात यह है कि आत्मघाती हमले से तो साहब आप कर क्या रहे हैं, जैसा आपने कहा, सरकार क्या कर रही है, प्रशासन क्या कर रही है, वहाँ की फौज क्या कर रही है, केवल वो आ, एक आदेश निकालने के लिए बैठी हुई है कि साहब चूंकि आतंकवादी संगठन ने धमकी दे दी है तो हम तो कुछ कर ही नहीं सकते साहब। तो जो आप कह रही हैं वहाँ का आतंकवादी संगठनों के सामने वहाँ का प्रशासन, वहाँ की फौज पूरी तरह से पंगु होकर बैठ गया है और वो बिल्कुल नहीं चाहता कि वो कोई काम करे। और यही आपका जो आपने कहा, तो ऐसी स्थिति में इस बात की संभावना से इंकार नहीं किया जा सकता कि हो सकता है कि पाकिस्तान में चुनाव टाल भी दिए जाएं।
जानबूझ के ऐसे कराया जा रहा है। और ये भी आपसे जानना है कि इन सब चीजों के पीछे है कौन, क्या लगता है कौन जिम्मेदार है?
देखिए, पहला सवाल आपका है कि जानबूझ कराया जाता है, कराया जाए, बिल्कुल, क्योंकि पाकिस्तानी सरकार और पाकिस्तानी प्रशासन को ये लगता है कि आज भी imran khan की पार्टी और उसके लोग, वो भले उन लोगों ने उसके ऊपर जो है वो अटैक कर दिया, उसका सिंबल हटा दिया, लेकिन आज भी पाकिस्तान में उनकी जो पार्टी है वो आने वाली इस चुनाव आठ फरवरी को होने वाले चुनाव में उन पर भारी पड़ सकती है। वो अगर वो भारी पड़ गई, और चूंकि आपको पता है हर देश का जो इंटेलिजेंस होता है वो इसी बात की जानकारी जुटाता है कि कौन सा कैंडिडेट किसके किसके किस पर भारी पड़ रहा है, तो पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी इस बात की लगातार जानकारी जुटा रही है कि कैंडिडेट कौन सा भारी पड़ रहा है। और अगर आठ फरवरी के पहले अगर पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी रिपोर्ट देती है कि imran khan की पार्टी के लोग जो है भारी पड़ रहे हैं, तो ऐसे में कोई एक हथकंडा अपनाकर इन तमाम चुनावी साजिशों को, चुनावी साजिश के तहत ये जो बातें हुई हैं कि साहब बहुत हिंसा हो गई है, लोग मार दिए जाएंगे, इलेक्शन में बम चल जाएंगे, तो हम जो है साहब कुछ कर नहीं पाएंगे, तो इसलिए आप जो है इलेक्शन पोस्टपोन कर दीजिए।
मतलब अपना होल्ड बरकरार रखने के लिए डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी भी अपनाते हैं। क्या ऐसा भी है ओपी, आप ये बताइए कि किसी पार्टी विशेष को टारगेट किया जा रहा है, ऐसा भी लग रहा है क्या?
बिल्कुल, अगर आप देखें तो imran khan की पार्टी को इलेक्शन से लेके अभी तक तमाम तमाम टारगेट किया गया अंकिता। अगर आप ध्यानपूर्वक देखें तो इलेक्शन के ठीक पहले imran khan की पार्टी जो सबसे बड़ी पार्टी थी, जो जो दो हज़ार अठारह में सबसे बड़ा मैंडेट लेके आई थी, उस पार्टी को इग्नोर कर दिया गया, उसका सिंबल ले लिया गया। हालांकि हाईकोर्ट ने कहा साहब सिंबल आप वापस कीजिए, आप सिंबल ऐसे कैसे ले सकते हैं इलेक्शन के ठीक पहले। लेकिन फिर चूंकि हर जगह पर मैनेज प्रोग्राम होते हैं तो सुप्रीम कोर्ट ने उसके फेवर में कर दिया, चूंकि इन्होंने ठीक से अपने इलेक्शन नहीं कराए, लिहाजा इनका जो है वो सिंबल विड्रॉ कर दिया था, तो उनका सिंबल विड्रॉ करके उनको पंगु बना दिया गया। दूसरा बात, imran khan की पार्टी का आप देखें तमाम बड़े लीडरान जो हैं वो वर्तमान में imran khan समेत उनके तमाम मंत्री जेल में हैं। उनको नौ नौ जनवरी को जो वाकया हुआ और तमाम उसमें उसमें जेल में ठूस दिया गया। अब जो उसके कैंडिडेट बेचारे हैं जिनको उनको किसी को मेंढक दे दिया गया, किसी को तसला दे दिया गया, किसी को खुरपा दे दिया गया, मतलब हैं वो तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट, लेकिन वो चुनाव चिन्ह मेंढक लड़ रहे हैं। तो अब ऐसी स्थिति में वो मेंढक पर कौन, मेंढक किसका चुनाव चिन्ह है भाई? वो तो तहरीक इंसाफ का चुनाव चिन्ह है, उनका तो बैट है, बल्ला है। तो अब तो मेंढक देख के तो उनका वोट काटने की राजनीति हो गई, उनके नेता जेल में है। और सबसे बड़ी बात कि अभी आप देखें तो कल भी एक वहां पर Social Media पर एक वीडियो सामने आया था जिसमें स्पष्ट तौर पर दिखाई दे रहा है कि एक आदमी तहरीक इंसाफ का झंडा लेके जा रहा है, तो लोगों ने उसे घेर के पीटना शुरू कर दिया। तो यानी कि आप जो कह रही हैं एकदम सही कह रही हैं, एक पार्टी विशेष, एक व्यक्ति विशेष के लोगों को एक टारगेट किया जा रहा है और उस टारगेट का सीधे सीधे मकसद है कि वहां की सरकार नहीं चाहती कि imran khan की पार्टी जीते।
मेरा आखिरी सवाल आपसे ये कि फिलहाल जो प्रेजेंट सिनेरियो है, पॉलिटिकल सिनेरियो भी और इलेक्शंस को लेकर आप क्या देख रहे हैं वहां पे?
देखिए, जो आपका वही सवाल कि क्या पाकिस्तान के चुनाव खतरे में है, बिल्कुल आज आपका ये सवाल बिल्कुल सटीक है कि पाकिस्तान में हो सकता है आने वाली 8 फरवरी को चुनाव हो ही ना, हो सकता है कि वहां का चुनाव टाल दिया जाए और टालने के पीछे चुनावी साजिश, पाकिस्तान की सेना, पाकिस्तान की फौज, पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी, पाकिस्तान का वर्तमान प्रशासन, केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर मैं कहना चाहूंगा, वो सारे लोग मिलकर उस साजिश में रचे हैं।
हम्म।
और जैसे ही उनके, उनके पास रिपोर्ट आती है कि imran khan की पार्टी के लोग भारी पड़ रहे हैं, तो पाकिस्तान का इलेक्शन फिलहाल खतरे में है और वहां पर हो सकता है 8 तारीख के पहले वो किसी न किसी बहाने से टालने की पूरी कोशिश की।
तो आ, सुना आपने, संभावना इस बात की है कि पाकिस्तान में जो इलेक्शंस होने वाले हैं 8 फरवरी को, वो हो सकता है टल जाए और खासकर ओपी की खबर ज्यादातर सटीक बैठती है और ऐसे में आप नजरें गड़ाए रहिए, बस 10 दिन का वक्त और बचा है, देखिए और क्या-क्या होता है पाकिस्तान में।